नमस्कार, आप सभी का आप देखरें जी हंदुस्तान मैं हूं आपकी साथ पुरतिकास है नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शालेD का पूर्टिवारी बड़ी खबर जो इस वक्की मिल रही है, उसी के साथ कर लेते हैं शुरुआत खुद को नंदी ग्राम का भूमी पुत्र बताने वाले शुबेंदू अधिकारी ने दीदी पर जोरदार हमला बोला है शुबेंदू ने दीदी पर हमला बोलते वे का कि भवानी पूर के अपने सीट छोड़ कर भाग क्यों रही है ममता दीदी इसके साथ ही कहा कि ममता पैनोची वाहां से जितने वोटों से हारती उससे तीन दुनार जादा वोटों से दीदी को हराएंगे शुबेंदू अधिकारी ने कहा कि अब जंग के मैदान में मुलाकात होगी और दो बाई को बंगाल से हरा रंग हट जाएगा और गेरुआ छाजाएगा तेका मुखो मंत्री निजेर केंद्रो छड़े पालाचेन के नो कारोंटे की हरे जबेंदू तो खने जाब होटे हाथ तेन आमरा ताथ्थे के तीन मुल होटे खने हारावो लडाईर मुएदा ने देका आवे आदूतारी के गणोनार दिन आमरा सबू जाबिस्षरिये गेरुआ आभी रोडावो और इसे के साथ दो तस्वीरे फिलाल इस वक्त आपको हम बता रहे हैं दस को दीदी परचा भरने वाली है नंदी ग्राम से और दीदी के सामने कौन होगा ये फिलाल इस पश्ट नहीं है आलग की शुवेंदू अधिकारी होंगे ऐसा का जा रहा है लेकिन इसका अधिकारिक एलान नहीं हुआ है अभी और नंदी ग्राम में बंग की जंग का सबसे सुपर हिट मुकाबला होने वाला है दीदी ने नंदी ग्राम सीट से दस मार्च को परचा भरने का एलान करकिया है अब नंदी ग्राम में दीदी के सामने बीजेपी का युद्धा कौन होगा इसका पता आठ शाम तक चल जाए बंग की जंग में दीदी ने सिक्सर मारने की कोशिश की है लेकिन नंदीग्राम में कैच आउट होने का खत्रा भी है हलाकि अभी तक बीजेपी ने नंदीग्राम के महायोद्धा का ऐलान नहीं किया है लेकिन बीजेपी ताल ठोक कर कह रही है कि अब की बार नंदी ग्राम में दीदी को सौ फिस्दी हराएंगे दीदी के दोसो 91 रण बांकुरों में सौ नए फाइटर हैं जबकि 50 महिला लडाका है ममता ने मुसल्मानों पर महरबानी दिखाते हुए 42 मुसलिम उमिद्वारों पर भी दाउं खेला है 27 मौजूदा विदायकों की पतंग दीदी ने काट दी है लहाजा कई जगे गुसा भी दिखाई दे रहा है सोनगचिया से टीमसी विदायक सोनाली गुहर टिकट कटने के बाद रोपणी टीमसी में नई बगावत का खत्रा बढ़ गया है उधर नंदी ग्राम के भूमिपुत्र सुबेंदू अधिकारी ने कहा है कि इस बार बंगाल में गेरुआ च्छा जाएगा दो माई को दीदी जीत की हेट्रिक बनाने का ख्वाब देख रही है लेकिन बीजेपी का दावा है कि इस बार बंग की जंग में दीदी का हिट विकेट होना तय है बिर रिपोर्ट जी मीडिया पर बड़ी संख्या में कारे करता हुंडे और आप देखें तस्पीरों में आपको धुआ उठता हुआ दिखाई दे रहा है यह टायर जला करके सड़क्यों पर आग लगाए यह देखें तस्पीर है हिदुस्तान पर एक्स्क्रूसिफ तस्पीर है आप देखें दक्षिन 24 परगना में यह तोर्फोर की गई है टीमसी कारे करताओं की तरफ से आलगे दोस्तों इक्तियान में स्टीचों को उमिक्मारों का ऐलान टीमसी की तरफ से कर दिया गया है और उन्हें दीदी पर हिंदी भाषियों का अपमान करने का अरूप लगाया है और उन्हें बीजेपी में जाने का संकेत भी दे दिया इसके साथ ही मुकुल रॉय से मुलाकात कर लिया